हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Durban Super Giants versus Joburg Super Kings के बीच में जो ये साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का मैच नंबर टू खेला जाएगा। इसके बारे में ये वीडियो में आपको पता चलेगा कि कौन से वो प्लेयर्स हैं जिनको आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो और कौन से वो ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपको ग्रैंड लीग में बड़ी लीड दिला सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फो के बारे में हम बात करने वाले हैं जिससे आपको अपनी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलने वाला है। तो बस आपको पूरा वीडियो देखना है, कहीं पे भी वीडियो स्किप नहीं करना है। और इस वीडियो के बाद कोई भी फर्दर अपडेट आता है इस मैच से रिलेटेड, आफ्टर टॉस के बाद कोई भी ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, लाइक बैटिंग ऑर्डर क्या हो सकता है, कैसी रहेगी पिच आज की, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट इन्फो जो आफ्टर टॉस के बाद आती हैं वो टेलीग्राम पे दिया जाएगा फ्री में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया है, तो जाइए और जुड़ जाइए। ये मैच खेला जाएगा डरबन के ग्राउंड पे। डरबन का ग्राउंड होता कैसा, आइए हिस्ट्री जानते हैं डरबन की। डरबन की यहाँ पर छियासठ मैच खेले गए जहाँ पे एक सौ इक्यावन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है और उस छियासठ मैच में सबसे ज़्यादा बार 150 के बिलो स्कोर रहा है और सबसे कम बार 190 के पार पाँच बार स्कोर गया है। ठीक है, यहाँ से आपको समझ आता है कि 150 से 170 के समथिंग स्कोरिंग देखने मिल सकता है। जो रिसेंट तीन मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं फेब 2021 में, वहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे 150 के समथिंग स्कोरिंग, यहाँ 140 के समथिंग स्कोरिंग, यहाँ पे 100 के समथिंग स्कोरिंग, यानी तीनों मैच में डिसेंट स्कोरिंग हुई है जो एक न्यूट्रल वेन्यू पे होता है। अगर हम बात करें स्पिनर और पेसर्स, तो स्पिनर्स ने छः, पेसर्स ने 24 विकेट निकाले पूरे तीन मैचेस में, यानी कि पेसर्स ने थोड़ा ज़्यादा जो है अपना दिखाया है कि पेसर्स को यहाँ थोड़ा हेल्प है। तो न्यूट्रल विकेट है, बॉलिंग डिपार्टमेंट से थोड़ा पेसर्स को मदद है प्रीवियस मैचेस के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब देखो चूँकि न्यू न्यू टूर्नामेंट है तो हेड टू हेड मिलेगा नहीं। Twelfth Man App पे अगर आपने साइन अप नहीं किया है तो कर लो, लोएस्ट एंट्री फीस रहता है यहाँ पे, लॉन्ग टर्म तक बेनिफिशियल रहेगा। गिव अवे कॉन्टेस्ट आपको टाइमली मिलता रहता है यहाँ पे, जिससे अगर आपके पास कभी पैसे नहीं हैं तो आप यहाँ पे फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके पैसे कमा सकते हो और उस पैसे कमाए हुए पैसे को आप इंस्टेंटली विड्रॉल भी कर सकते हैं, जो कि इंस्टेंट विड्रॉल का फीचर है। अब यहाँ पे लोएस्ट एंट्री फीस है तो आप लोग डिपॉजिट भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे डिपॉजिट ऑफर चल रहा है। ये कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करोगे तो उसके नीचे जो बोनस लिस्टेड है वो आपको मिल जाएगा, जो कि फ्लैट 300% बोनस है। और वो बोनस आपको अप टू 20% तक आप स्मॉलर लीग्स में भी यूज़ कर सकते हो, तो बोनस आपका यूटिलाइज हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि बोनस पड़ा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बोनस अच्छा खासा यूज़ होता है। इसके अलावा जो सॉरी अगर आपने Twelfth Man App पे साइनअप नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाइए और अभी साइनअप कर लो। इसके बाद दोनों ही टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो, कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट है, कौन लेफ्ट आर्म मीडियम है, सारी चीज़ें आपको देखने मिल जाएगी हर एक प्लेयर का जो भी बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। ठीक है, अब देखो डरबन की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं विद रिसेंट स्कोर। जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर अभी के लिए जो इनका बैटिंग ऑर्डर है वो मैंने इनके आइडियल पोजीशन पे लगाया, हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए। और मैं आपको आप, आज भी यही बोलूँगा कि दो नई टीम्स है, क्या रोल रहेगा प्लेयर्स का थोड़ा सा देख के चलना, उसके बाद दो तीन मैच हो जाए उसके बाद आपको हर एक प्लेयर का रोल पता चल जाएगा और टीमों को भी पता चल जाएगा, तो उस हिसाब से फिर आप लोग अच्छा खासा इन्वेस्ट कर सकते हो। अभी के लिए थोड़ा कम करना। जो इनके प्लेयर्स हैं Quinton de Kock, Kyle Mayers, J Charles, उसके बाद क्लासेन, मुल्डर, होल्डर, उसके बाद यहाँ पे प्रिटोरियस, विलोइन और यहाँ से टॉपले, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। अगर आप रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो यहाँ पे ठीक ठाक है, क्विंटन डिकॉक का, काइल मेयर्स का भी ठीक ठाक ही है, जॉनसन चार्ल्स का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ था, ये टी टेन का है वैसे। लिस्ट में ब्रेकजे का फॉर्म काफ़ी अच्छा, हेनरिच क्लासेन का फॉर्म ठीक ठाक ही है, दो मैच में क्या जज करें। मुल्डर का फॉर्म काफ़ी अच्छा लिस्ट में, होल्डर का भी फॉर्म अच्छा खासा चल रहा है। इसके बाद टी टेन में फॉर्म प्रिटोरियस का भी अच्छा खासा चल रहा है। केशव महाराज डिसेंट फॉर्म है, हाँ, विलोइन का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा था, उसके बाद टॉपले का फॉर्म भी ठीक ठाक ही है। और जो इनके बॉलर्स है जो पूरे मतलब चार ओवर डाल सकते हैं वो कौन कौन है, ये नीचे से ही हो गई है आपके चार पांच बॉलर इनके जो चार चार ओवर डाल सकते हैं। बाकी विहान मुल्डर ये भी बॉलिंग डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, थोड़ा ओवर शेयर कर सकते हैं, जो भी महंगा साबित होगा या किसी के ऊपर भी गाज गिर सकती है और वो विहान मुल्डर को ओवर मिल सकता है, तो विहान मुल्डर भी ओवर डाल सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। पावर प्ले के बॉलर इनके टॉपले, होल्डर, डेथ में ये चारों डेथ बॉलर्स हैं। अब ये किसको यूज़ करें ये तो टीम के कप्तान जाने, बट जो चारों बॉलर हैं ये चारों डेथ में आ सकते हो। हो सकता है चारों एक एक ओवर लेके आ जाए या फिर ऐसा हो सकता है कोई दो ही आए, तो वो देखने वाली बात होगी कौन आता है डेथ में, बट कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि चारों डेथ स्पेशलिस्ट हैं। इसके बाद इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, Quinton de Kock, Heinrich Klaasen दोनों का स्टैट्स अच्छा है। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको येलो कलर से मैंने मेंशन कर दिया है, जैसे Kyle Mayers, Johnson Charles, Breetzke और जोंकर, चारों का स्टैट्स अच्छा है, मैंने मेंशन कर दिया। अगर आपको डिटेल में स्टैट्स देखना है तो ये बॉलिंग से स्टैट्स हो गए या बैटिंग से स्टैट्स हो गया, इनके नीचे रिसेंट फॉर्म है, इस तरीके से आप देख सकते हो। बट जो इंपॉर्टेंट है, जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको मैंने येलो कलर से मेंशन कर रखा है, आपको समझने में आसानी होगी। एक बार और आप बुहान विहान वोल्टर का फॉर्म देख लेना, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद जो यहाँ पे इनके बॉलर्स हैं इसमें भी जिसका अच्छा रिकॉर्ड है उसको मैंने येलो कलर से मेंशन कर दिया। बाकी जब हम टीम बनाएंगे वहाँ पे चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। वैसे अगर आपको देखना है तो देखो टॉपले, हारस विलजॉइन, जूनियर डाला, अकेला धनंजय, इन लोगों का रिकॉर्ड अच्छा है। बाकी किसी का भी रिकॉर्ड देखना हो आप देख सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी है और जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे भी डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ जो भी आफ्टर टॉस के बाद आती है वो सारी चीज़ें हम टेलीग्राम पे शेयर करते हैं, तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन के भी सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से हमारे टेलीग्राम पर आ सकते हैं। इसके बाद अगर हम जॉबर प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है इसमें भी वही चीज़ ध्यान रखना कि मैंने प्लेइंग इलेवन इनके आइडियल पोजीशन के उससे ही लगाया है। इसके बाद कुछ चेंज होता है और मुझे पता चलता है तो टेलीग्राम पे बताऊंगा, अदरवाइज़ थोड़ा सा एक दो मैच हो जाने दो, पता चल जाएगा किस प्लेयर का क्या रोल है, तब आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वैसे देखा जाए तो Faf du Plessis, Janneman Malan, Reeza Hendricks, Gregory, Seifert, Garton और अल्जारी जोसेफ, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं।
इसके अलावा बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा चेंज हो सकता है। बाकी इनके रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो फाफ डु प्लेसिस का ठीक ठाक है, यानेमन मलान का भी लिस्टे में ठीक ठाक है, रीजा हेंड्रिक्स का फॉर्म काफ़ी बेहतर है अगर आप देखेंगे तो। उसके बाद ग्रेगोरी का फॉर्म डिसेंट है, सेफर्ड का फॉर्म ठीक ठाक है लिस्टे में, गार्टन का फॉर्म भी ठीक ठाक है, जोसेफ का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, उसके बाद फंगिसो का फॉर्म ठीक ठाक है, ठीक है। तो ये कुछ प्लेयर्स थे जिनका फॉर्म आपको देखना था। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालने वाले वो कौन कौन है, अगर आप देखें तो ये पाँच गेंदबाज है इनके पास। हो सके तो एल प्लोय और फेरारिया भी गेंदबाजी डालते हैं, इवन फेरारिया तो विकेट कीपिंग भी करते हैं, बट देखो जो भी गेंदबाजी डाल डालना चाहे इनमें से डाल सकता है। इवन ये रीजा हेंड्रिक्स भी गेंदबाजी डालते हैं, बट ये टी ट्वेंटी में बहुत कम डालते हैं, ठीक है। तो इन पांचों के ज़्यादा चांसेस है। इसके अलावा कोई चेंज होगा तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, अगर नंबर ऑफ बॉलर ज़्यादा खेल रहे होंगे तो, ठीक है। अब पावर प्ले में गार्टन और जोसेफ आ सकते हैं, डेथ में जोसेफ और सेफर्ड आ सकते हैं। वैसे चाहें तो सेफर्ड की जगह पे अगर वो महंगे साबित होते हैं तो गार्टन का भी यूज़ कर सकते हैं और ग्रेगोरी भी आ सकते हैं डेथ में, ठीक है, बट ज़्यादा चांसेस इनके हैं। अब इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, फेरारिया का स्टैट्स अच्छा है, इकतालीस का एवरेज है। इसके बाद यहाँ पे इन सबका ही स्टैट्स अच्छा है जो बैटिंग से। हैरी ब्रू का भी अनअवेलेबल है और यानेमन मलान का इकतीस का एवरेज है, प्लॉय का इकतीस का एवरेज है। इस तरीके से आप देख सकते हो हर एक प्लेयर का डिटेल में स्टैट्स देखना है तो ये देखो इनके जो भी ऑलराउंडर्स हैं इनका ऑलमोस्ट सबका स्टैट्स अच्छा है। यहाँ पे नील ब्रांड का भी और बर्गर का भी रिकॉर्ड अच्छा है, सेफर्ड और ग्रेगोरी का तो है ही है, ठीक है। इसके अलावा बॉलिंग से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जोसेफ, उसके बाद गार्टन, तीक्षणा, विलियम्स और कॉटजी, इन लोगों का स्टैट्स अच्छा है। फंगिसो का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है। तो ये चीज़ें आप यहाँ से देखते हुए चलना किसका स्टैट्स अच्छा है किसका नहीं। और बाकी जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे डिस्कशन करेंगे स्टैट्स भी, साथ ही साथ ये भी डिस्कशन करेंगे कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में हमारे लिए अच्छा पिक रहेगा, ठीक है। तो वहाँ चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। बाकी अब हम थोड़ा सा वेन, क्योंकि हेड टू हेड तो हुआ नहीं है तो वो मिलेगा नहीं, वेन्यू स्टैट्स की बात करते हैं तो डरबन की तरफ से किसी का खास नहीं है, चार मैच में सैंतीस का एवरेज है, सैंतीस रन ही है केशव महाराज का। बाकी यानेमन मलान दो इनिंग में बाईस का एवरेज है इस ग्राउंड पे, फाफ डु प्लेसिस एक इनिंग में पंद्रह रन बनाए हुए हैं। और बॉलिंग से अगर हम बात करें तो केशव महाराज का रिकॉर्ड ठीक है, सात मैच में आठ, बाकी सबका डिसेंट सा ही रिकॉर्ड है, ठीक है। थोड़ा सा प्लेयर बैटल देख लेते हैं तो यहाँ पे काइले मेयर्स को सेफर्ड ने बारह गेंदों में दो बार सत्ताईस रन देकर और जेसन होल्डर को सेफर्ड ने तेईस गेंदों में तीन बार आउट किया। बाकी सबका एक एक बार आउट हुए हैं तो उससे कुछ बड़ा कंक्लूजन निकलता नहीं है जिससे हम किसी कंक्लूजन पे पहुँचे और उसको ड्रॉप करें या फिर टीम में लें, ऐसा कुछ है नहीं अभी यहाँ पे। आ, बाकी हम बात करें Joburg batsman versus Durban bowlers की तो फाफ डु प्लेसिस को होल्डर ने दो बार जरूर आउट किया लेकिन चौंतीस गेंद में इकतालीस रन भी दिए हैं। बाकी तो एक एक बार ही आउट हुए हैं तो ज़्यादा कुछ खास निकल नहीं रहा है कंक्लूजन में। तो बाकी अब हम चलते हैं इन सब चीज़ का जो भी हमने स्टैट्स देखा, जो भी हमने प्लेयर बैटल देखा, वेन्यू रिकॉर्ड देखा, इस सब का कंक्लूजन निकालते हुए एक बेस्ट टीम बनाने की कोशिश करते हैं।
कीपिंग सेक्शन में Quinton de Kock must have pick रहेंगे, मोस्ट ऑफ the time अच्छी स्कोरिंग करके जाते हैं, कीपिंग बैकअप रहेगा, पावर प्ले के अच्छे बेहतरीन बल्लेबाज हैं, मस्ट have pick रहेंगे, कप्तानी मटेरियल भी रहेंगे। उसके बाद हेनरिच क्लासन, अगर देखा जाए तो 10 में से 6-7 बार ये परफॉर्मेंस कर जाते हैं, इनको मौका मिलता है तो, बट प्रॉब्लम ये है कि काफ़ी नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं कभी कभार, ठीक है, काफ़ी नीचे क्या मतलब पाँचवें छठे नंबर पे आते हैं। और एक चीज़ है कि keeping most probably Quinton de Kock करेंगे अपनी टीम से, अगर हेनरिच क्लासन कीपिंग करते हैं तो मैं इनको जरूर सजेस्ट करता हूँ। और एक चीज़ था इनकी टीम से कि इनकी टीम के जो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं वो थोड़े हिट और मिस टाइप के बल्लेबाज हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली इनकी बल्लेबाजी आने के चांसेस अच्छे खासे हैं। आप इनको स्मॉल लीग में कंसिडरेशन कर सकते हो, बट मेरे पास अच्छे ऑप्शंस हैं बल्लेबाजी और गेंदबाजी में, तो मैंने थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, अदरवाइज स्मॉल लीग के कंसिडरेबल ऑप्शन रहेंगे। काइल वेरेनियन मोस्ट प्रोबेबली ये अपनी टीम से कीपिंग करेंगे, फेरारिया एज अ बैटर ही खेलेंगे। तो अगर देखो फेरारिया का जो एवरेज था वो इकतालीस का एवरेज था, बट जो इनका क्रिकेट मोस्टली इन्होंने खेला हुआ है वो लो लेवल के डोमेस्टिक क्रिकेट खेले हुए हैं, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे हाईली रेटेड बॉलर्स भी हैं और अच्छे जो अच्छे लेवल के क्रिकेट खेलने वाले, कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने वाले प्लेयर्स थोड़े ज़्यादा है, तो इसलिए मैं अभी इनको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। ग्रैंड लीग की एक टीम में जरूर ट्राई कर लेना फेरारिया को। इसके अलावा देखो बैटिंग सेक्शन से रीजा हेंड्रिक्स कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं। अभी लिस्ट में इनका फॉर्म अच्छा था, उससे पहले टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी फॉर्म अच्छा था, बट अनफॉर्चुनेटली इनको टी ट्वेंटी टीम में जगह नहीं मिली थी। साउथ अफ्रीका की टीम में स्क्वाड में तो थे बट प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिली थी, बट कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं, वीसी भी बना सकते हो जिस टाइप से इनका फॉर्म है। फाफ डु प्लेसिस क्वालिटी बल्लेबाज हैं, most of the time scoring करके जाते हैं, टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं। एक प्रॉब्लम है इनके साथ जो कि थोड़ा सा पिछले कुछ समय से जूझ रहे हैं, लेफ्ट आर्म पेसर्स के अगेंस्ट ये थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, बट जो क्वालिटी प्लेयर्स होता है वो कभी भी अपनी कमजोरी के ऊपर इंप्रूवमेंट कर लेता है, तो ये चीज़ें इतना मैटर नहीं करती है। क्वालिटी बल्लेबाज है, most of the time scoring करके जाते हैं, अपनी टीम में इनको रख सकते हो। काइले मेयर्स हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, जब विकेट अच्छा नहीं रहता है तो मोस्टली ये फ्लॉप होते हैं, मोस्टली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फ्लॉप ही होते हैं, बट मोस्टली ये फ्लॉप होते हैं। और अभी जो ये विकेट है 150 से 170 के समथिंग आपको स्कोरिंग देखने मिल सकता है प्रीवियस मैचेस के अकॉर्डिंग, तो आप इनको छोड़ने का भी रिस्क ले सकते हो। बट एक चीज़ है कि बॉलिंग बैकअप दे सकते हैं। देखो बॉलिंग का श्योरिटी मैं नहीं दे रहा हूँ कि कराएंगे कि नहीं, लेकिन दे सकते हैं एक आध ओवर करके, तो इसलिए मैंने ले लिया अभी के लिए टीम में। आ, उसके बाद जॉनसन चार्ल्स, इनका सीपीएल भी अच्छा नहीं गया था और लास्ट जो टी टेन खेला हुआ है उसमें एक मैच में फिफ्टी प्लस का स्कोर है, बाकी तीन में फ्लॉप है। जनरली ये भी हिटर ही है, तो मोस्ट ऑफ the ऐसे हिटर्स का जो होता है हाल वो कि वो इनकन्सिस्टेंट ज़्यादा रहते हैं, इसलिए मैंने अभी के लिए तो नहीं लिया इनको, बट आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो। और बल्लेबाजी विकेट होता तो शायद मैं कंसीडर भी कर लेता। आ, उसके बाद याने बल्लेबाजी विकेट इन the sense कि हाईली बैटिंग फ्रेंडली। उसके बाद यानेमन मलान, ये कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं, ये लगातार आ, मतलब आते ही हिटिंग नहीं करते हैं, थोड़ा सा समय देते हैं खुद को, फिर पारी को बिल्ड करते हैं। तो इस टाइप के बल्लेबाजों पे थोड़ा भरोसा होता है। और जिस टाइप की विकेट है, न्यूट्रल विकेट जहां तक मैंने देखी है अभी तक प्रीवियस मैचेस के अकॉर्डिंग, तो ऐसे बल्लेबाज ऐसे पिच पे अच्छा कर सकते हैं।
इसलिए मैंने इनको लिया। हैरी ब्रुक अनअवेलेबल है और उसके बाद ब्रिगजे का फॉर्म थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, तो अगर ये खेलते हैं आप अपनी टीम में मिनी जीएल में इनको एज ए ट्रम्प पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद एल एल डिप्लो है और जोंकर है। देखो दोनों का थर्टी वन का समथिंग एवरेज, सॉरी जोंकर का छब्बीस का एवरेज है, इनका थर्टी वन का एवरेज है। प्लॉय थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर सकते हैं, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में इनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, बट प्रॉब्लम वही है कि गेंदबाजी कितनी मिलेगी नहीं मिलेगी, बल्लेबाजी कितनी आएगी नहीं आएगी, और उसमें कंसिस्टेंट रहेंगे कि नहीं उसकी कोई वो नहीं है, तो इसलिए स्मॉल लीग में रिस्की पिक। जोंकर अगर टॉप ऑर्डर में खेलेंगे तो ट्राई कर सकते हो क्योंकि डिसेंट बल्लेबाज है, बट अगर मिडल ऑर्डर में खेलेंगे तो मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा फिर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे होल्डर मस्ट have pick रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर है, डेथ में गेंदबाजी करने आते हैं, पावर प्ले में भी गेंदबाजी करते हैं और टेक्निकल बल्लेबाज है, अगर बल्लेबाजी आती है तो अच्छे शॉट्स लगा सकते हैं। उसके बाद प्रिटोरियस है जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से संन्यास ले लिया है और देखो डेथ में गेंदबाजी करने के लिए जाने जाते हैं क्योंकि इनको इंटरनेशनल टीम से लगातार डेथ में गेंदबाजी करवाई गई थी और एनी टाइम प्रमोट हो सकते हैं फॉर हिटिंग, तो मस्ट have pick रहेंगे। उसके बाद आर सेफर्ड, ये भी विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, साथ ही साथ अभी इनका लिस्टे में फॉर्म भी अच्छा था बल्ले से भी, तो आप इनको हल्के में नहीं ले सकते हैं, खास करके अगर ये फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग डालेंगे तो। तो ये तीनों के तीनों अच्छे खासे पिक है। उसके बाद मैं अपनी टीम में लेना चाहता था विहान मूल्डर को। मैं मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे काइले मेयर्स की जगह विहान मुल्डर को लेके जा सकता हूँ। विहान मुल्डर का फॉर्म अच्छा था डोमेस्टिक क्रिकेट में, साथ ही साथ ये छठे गेंदबाजी के ऑप्शन के रूप में अगर खेलेंगे और बल्लेबाजी में थोड़ा ऊपर मेंशन रहेंगे तो इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, आप इनको ट्राई कर सकते हो, गुच्छे में कभी भी विकेट लेके जा सकते हैं। C S A T twenty में पिछले साल इन्होंने डेथ में भी गेंदबाजी की हुई है, हालांकि ये पार्ट टाइमर, पार्ट टाइमर क्या मतलब दो तीन ओवर ही डालते हैं, पूरे चार ओवर का इनका कभी श्योरिटी नहीं रहता है, लेकिन ये गुच्छे में विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं। जब डेथ में आते हैं कभी कभार सेकंड इनिंग में मेन बॉलर्स का बॉलिंग खत्म हो जाता है क्योंकि इनकी टीम डिफेंड कर रही है, तो कम गेंदे और ज़्यादा रन रह जाते हैं, तो इनको इस उस सिचुएशन में यूज़ किया जाता है और वहाँ गुच्छे में विकेट लेके जाते हैं। बट वही प्रॉब्लम है कि अभी मैं ऑलरेडी चार बल्लेबाज ले चुका हूँ तो मैं इनको नहीं ले पा रहा हूँ, बट ये अच्छे पिक रहेंगे विहान मुल्डर, सॉरी विहान मुल्डर और हेनरिच क्लासेन स्मॉल लीग के लिए, ठीक है। उसके बाद नीचे कीमो पॉल एक एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे। ग्रेगोरी अगर इनकी टीम पांचों गेंदबाज के रूप में खेलेगी खिलाएगी तो ये एक अच्छे खासा पिक रहेंगे क्योंकि इनको बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस है टी ट्वेंटी ब्लास्ट का, डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं, उतनी पेस नहीं है इनके पास, बट अच्छा खासा वेरिएशन से साथ ही साथ रन भी बना सकते हैं। तो ये और विहान मुल्डर आपके लिए ट्रम्प पिक का काम करेंगे, ध्यान रखना। उसके बाद Alzarri Joseph wicket taking bowler है, चाहे कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग में वीसी भी कर सकते हो, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है और बल्क में विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं, सेकंड इनिंग में भी अपनी टीम में इनको रख सकते हो। रीस टोपले, इनके पास अच्छा खासा बॉलिंग का कंट्रोल रहता है, मूवमेंट दोनों तरफ कराते हैं, डेथ में भी गेंदबाजी करने के लिए जाने जाते हैं जहां स्लोअर वंस का भी प्रयोग करते हैं, और जो डेथ में स्लोअर वंस का अच्छा खासा प्रयोग करता है उसको विकेट मिलने के चांसेस भी अधिक रहते हैं। तो ऐसे बॉलर्स को अपनी टीम में रख लेना। लेफ्ट आर्म पेसर है। एक चीज़ का दिक्कत है कि डेथ में आएंगे कि नहीं, क्योंकि इनकी टीम के पास जो चार बॉलर्स मैंने आपको बताए थे चारों ही डेथ में गेंदबाजी करते हैं, बट चूंकि ये विकेट टेकिंग नेचर के हैं, कंप्लीट बॉलर हैं, तो इसलिए मैंने अपनी टीम में रख लिया है। गार्टन एक ऑलराउंडर है, कभी कभी इनके ओवर कट जाते हैं, लेकिन एज आ आप देखेंगे एज आ ऑलराउंडर अगर आप अपनी टीम में रखना चाहते हैं तो बिल्कुल रख सकते हैं। मैंने अभी के लिए अपनी टीम में नहीं रखा है, बट अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग डालेगी तो आप इनको अपनी टीम में ज़रूर रख लेना।
रन्स भी बना सकते हैं फर्स्ट इनिंग में। केशव महाराज डिसेंट ऑलराउंडर है, पच्चीस तीस पॉइंट आपको आराम से देके जा सकते हैं, तो अगर आप रखना चाहे तो रख सकते हैं। जूनियर डाल अगर खेलेंगे तो विकेट टेकिंग गेंदबाज है, दथ में आते हैं, बट अभी खेलने के चांसेस मुझे ज़्यादा लग नहीं रहे। फंगीसो ठीक ठाक बॉलर है, बट स्मॉल लीग में उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। उसके बाद नीचे तीक्ष्णा मधुशंका तो खेलेंगे नहीं, हार्दस विलोइन ये दथ में आ सकते हैं, थोड़ा बहुत टाइम से ये गेंदबाजी अभी शायद किए नहीं है, लेकिन एक चीज़ है कि अगर फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी आती है तो दथ में आने के चांसेस अच्छे खासे रहेंगे। बहुत अच्छा कटर्स का प्रयोग करते हैं, जिसके चलते इनको अच्छे खासे विकेट्स भी मिले हुए हैं, एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, मस्त पिक रहेंगे अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आए तो। अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग नहीं कर रही है तो मैं मोस्ट प्रोबेबली जॉर्ज गार्टन को लेकर चले जाऊँगा। उसके अलावा नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, धनंजय वगैरह खेलेंगे नहीं, कॉटजो सिबोटो सुब्रेन ये लोग एक एवरेज पिक रहेंगे। तो दोस्तों जो अभी के लिए टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने क्विंटन डिकॉक, वाइस कप्तानी मैंने जेसन होल्डर को दी है। अगर यहाँ पर आप जेसन होल्डर को वीसी नहीं करना चाहते हो, खास करके फर्स्ट गेंदबाजी में करना, सेकंड गेंदबाजी में छोड़ सकते हो वीसी ना करके इनको, तब आप फाफ डु प्लेसिस, रीजा हेंड्रिक्स को कर सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। आप प्रिटोरियस को भी कर सकते हो, बट मैं जेसन होल्डर के साथ ज़्यादा जा रहा हूँ क्योंकि इनकी बल्लेबाजी पे थोड़ा मुझे ज़्यादा भरोसा है, इवन गेंदबाजी एटलीस्ट इनका ज़्यादा अच्छा फॉर्म है प्रिटोरियस से, इसलिए, बट आप प्रिटोरियस को भी कर सकते हो। और स्मॉल लीग में फाफ डु प्लेसिस और रीजा हेंड्रिक्स भी अच्छे ऑप्शन है। रीजा हेंड्रिक्स को अगर आप करोगे तो कोई ख़राब नहीं रहेगा। इसके अलावा जीएल में अल्जारी जोसेफ फर्स्ट बॉल में, काइली मेयर्स, इवन जो स्मॉल लीग में रिस्क लेना चाहे वो अल्जारी जोसेफ को फर्स्ट इनिंग में भी गेंदबाजी में वीसी कर सकते हो स्मॉल लीग में भी। इसके बाद Reeza Hendricks Janneman Malan grand league में कहा, even Reeza Hendricks small league में भी अच्छे ऑप्शन है। रोमारियो शेफर्ड, इनको ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन कर लेना, खास करके फर्स्ट गेंदबाजी में। ट्रंप पिक के तौर पे जो मैंने आपको बताया था, Heinrich Klaasen, Wiaan Mulder, Gregory Garton और जॉनसन चार्ल्स, ये पांच आपके लिए ग्रैंड लीग के ट्रंप पिक्स हो सकते हैं एज अ प्लेयर। अगर आप स्मॉल लीग में भी ट्राई करना चाहो तो मैंने आपको सिचुएशन बताया, जो रिस्क टेकर है वो कर सकते हैं स्मॉल लीग में, लेकिन जो मैंने आपको बताया रिस्क टेकर, जो रिस्क ले सकें। इसके अलावा इस, इस, इस टीम को ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना, ग्रैंड लीग में ये आपके ट्रंप पिक्स काम आएंगे, वो आपको खुद से टीम बनानी पड़ती है सिचुएशन वाइज। इसके अलावा कुछ भी चेंज होता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा फ्री में। टेलीग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं फ्री में। और इसके अलावा कोई न्यूज़ आएगा तो वहीं इन्फॉर्म करेंगे। वीडियो से कुछ सीखा हो, कुछ भी नया सीखा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। मिलता है अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।